हेलो Hindi Medium Academy में आप सभी का स्वागत है। आज इस वीडियो में हम देखेंगे विज्ञान कक्षा आठ का जो अध्याय एक है, इसके ऊपर मैंने community post में कुछ क्वेश्चन पूछे थे, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो। तो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि आपका क्या रिस्पॉन्स आया, मतलब कितने परसेंट लोगों ने यहाँ पर क्या क्या ऑप्शन सेलेक्ट किया है और कितने परसेंट लोगों के उत्तर सही हैं। हालांकि इस चैप्टर से मैंने बहुत ही कम क्वेश्चन पूछे थे, पांच क्वेश्चन पूछे थे, बट जो दूसरा चैप्टर तीसरा चैप्टर है वहाँ मैंने ज़्यादा क्वेश्चन पूछे हैं। तो काफ़ी मज़ा आएगा आपको इस सीरीज़ में। मैं जो भी क्वेश्चन आपसे community post में करूँगा, फिर एक चैप्टर की जब वीडियो कंप्लीट हो जाएंगी community post में, तब हम आपका रिस्पॉन्स देखेंगे। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। देखो, इसके अलावा आपको अगर Hindi Medium के साथ जुड़ना है इंस्टा पे तो ये इंस्टाग्राम की आईडी है। इस तरह से अगर आपको फेसबुक पे जुड़ना है तो ये फेसबुक की आईडी है। और अगर आपको इंग्लिश मीडियम की वीडियोस देखनी है मैथ एंड साइंस की, तो मैथ्स के लिए एक स्टडी है इंग्लिश मीडियम में और डियर साइंस है इंग्लिश मीडियम की साइंस के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। देखो, इस चैप्टर से जो पहला क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा था ग्यारह महीने पहले, वो था जब एक ही किस्म के पौधे किसी स्थान पर बड़े पैमाने पर नियमित रूप से उगाए जाते हैं तो उसे क्या कहते हैं। आपके पास चार ऑप्शन थे, अनाज, फसल, खरपतवार और खेती। ठीक है, तो देखिए जब एक ही किस्म के बहुत सारे पौधे, ठीक है, नियमित रूप से उगाए जाते हैं किसी स्थान पर, तो उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम कहते हैं फसल। अब देखते हैं कि आप में से कितने परसेंट लोगों ने इसका उत्तर सही दिया है। तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर नब्बे परसेंट लोगों ने सही उत्तर दिया है। ठीक है, नब्बे परसेंट लोगों ने फसल चुना है। तो मतलब इस क्वेश्चन का रिस्पॉन्स काफ़ी ठीक ठाक था। हालांकि मैंने आपको ये अच्छे से पढ़ाया था जब ये चैप्टर पढ़ाया था कि फसल किसे कहते हैं, तो इसमें ज़्यादा और अच्छा रिस्पॉन्स आना चाहिए था आपका, ठीक है ना, बट कोई दिक्कत नहीं है, नाइन्टी परसेंट भी ठीक है, नाइन्टी परसेंट बच्चों ने सही उत्तर इसका दिया है। तो देखो, मैं कम्युनिटी में रेगुलर क्वेश्चन पूछता हूँ तो आप उसमें ज़रूर पार्टिसिपेट करो, ठीक है, और उसका उत्तर भी मैं पिन कर देता हूँ। अगर आपको उत्तर नहीं पता है तो कमेंट सेक्शन में जाओ, उसका उत्तर आपको मिल जाएगा, इससे आपकी तैयारी भी होती रहेगी। चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। जो दूसरा क्वेश्चन है इसमें मैंने पूछा था फसल चक्रण से मिट्टी की उर्वरता, ऑप्शन ए बढ़ जाती है, ऑप्शन बी घट जाती है, ऑप्शन सी अपरिवर्तित रहती है, या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। बहुत ही आसान सा प्रश्न था, ठीक है, बहुत ही आसान प्रश्न था ये, तो इसका उत्तर भी आपको सही देना चाहिए था। देखो, फसल चक्रण से क्या होता है, मिट्टी की उर्वरता बढ़ जाती है। अब इसमें कितने परसेंट लोगों ने सही उत्तर दिया, बानवे परसेंट, यानी बानवे परसेंट लोगों ने सही उत्तर दिया है। पाँच परसेंट ने कहा है घट जाती है, दो परसेंट बोल रहे हैं अपरिवर्तित रहती है, एक परसेंट लोग बोल रहे हैं इनमें से कोई नहीं। पाँच सौ चौवालीस लोगों ने वोट किया है, जिसमें से ये ये परसेंटेज हैं, ठीक है ना, बानवे परसेंट लोगों के उत्तर सही हैं। तो यार ये भी काफ़ी आसान प्रश्न था, इसमें भी ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट का उत्तर सही होना चाहिए था, बट कोई दिक्कत नहीं है, धीरे धीरे आप सीखोगे अपनी गलतियों से। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थ्री है, इसमें बोला गया मिट्टी को उलटने पलटने एवं पोला करने की प्रक्रिया कहलाती है। तो मिट्टी को उलटना पलटना एंड पोला करना क्या कहलाता है, इनमें से आपको चुनना था, ठीक है। तो सही जो ऑप्शन था वो था जुताई। तो कितने परसेंट लोगों ने यहाँ पर जुताई शब्द चुना है, वो है नाइन्टी फोर परसेंट।
ठीक है, तो अभी तक जो तीन प्रश्न थे उसमें से 94 परसेंट अभी सबसे हाईएस्ट है। इस क्वेश्चन में सबसे हाईएस्ट बच्चों ने मतलब करेक्ट आंसर दिया है। ठीक है, छः सौ तिरानवे लोगों ने वोट किया है आज तक और इसमें से चौरानवे परसेंट लोगों के जो उत्तर हैं वो सही है। ठीक है, अगला प्रश्न क्या था, इनमें से कौन सा सिंचाई का स्रोत नहीं है? सबसे आसान प्रश्न भाई, इनमें से किससे सिंचाई नहीं कर सकते हो? ऑप्शन ए कुएं, ऑप्शन बी झीलें, ऑप्शन सी नहर, ऑप्शन सी डी हल। तो आपको पता है हल से सिंचाई थोड़ी होती है, ये तो सबको ही पता है। ठीक है, लेकिन इसमें भी देखो सिर्फ तिरानवे परसेंट लोगों ने उत्तर सही दिया है। ठीक है, बाकी इधर देखो यहाँ पर भी दो परसेंट, तीन परसेंट, दो परसेंट ये लोग फंस गए हैं इस क्वेश्चन में भी, जबकि इसका उत्तर तो आसान था यार। तो सात सौ चौंतीस वोट में से तिरानवे परसेंट जो हैं वो सही उत्तर दे पाए हैं। भाई सिंचाई का स्रोत नहीं लिखा था, आपको प्रश्न ध्यान से पढ़ना है, यहाँ पे क्या लिखा नहीं है, तो जो सिंचाई का स्रोत है बहुत से लोगों ने उस पर टिक लगा दे जल्दबाजी में, जबकि हमें क्या करना था, जो सिंचाई का स्रोत नहीं है उस पर टिक लगाना था, तो हल से हम सिंचाई नहीं करते। ठीक है, अगला प्रश्न क्या है, काटी हुई फसल के अनाजों के दानों को भूसे से अलग करने की प्रक्रिया को कहा जाता है। तो देखो फसल जो है, ठीक है, वहां पर अनाज के दाने को आप भूसे से मतलब पौधे के बाकी हिस्सों वगैरह से अलग कर रहे हो, तो इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं थ्रेसिंग। ठीक है, तो इसका उत्तर कितने लोगों ने सही दिया, छियानवे परसेंट, नाइन्टी सिक्स परसेंट लोगों ने इसका उत्तर सही दिया है। तो ये पांच प्रश्न मैंने पूछे थे पहले चैप्टर से, दूसरे चैप्टर से मैंने लगभग दस प्रश्न पूछे हैं, वो हम अगली वीडियो में देखेंगे। फिलहाल ये आपके रिस्पॉन्स थे, और भी मैं क्वेश्चन अपलोड करता रहता हूँ, ठीक है, community post में, तो कम्युनिटी वाले सेक्शन में जाओ चैनल के, वहाँ पर ट्राई करो कि आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस के सही उत्तर दे पाओ। और अगर आपको लगता है कि कोई क्वेश्चन पूछा है आपको उत्तर नहीं आता है और आपको उसका उत्तर देखना है, तो कमेंट में फिर से बोल रहा हूँ मैं, कमेंट में मैं आंसर पिन कर देता हूँ, आपको ज़रूर वहाँ से आंसर देखना चाहिए, सीखना चाहिए, ताकि आपके एग्जाम की तैयारियाँ काफ़ी अच्छी हो। मैं आपके लिए काफ़ी मेहनत कर रहा हूँ, लेकिन थोड़ा एफर्ट तो आपको भी करना पड़ेगा ताकि आप एग्जाम की तैयारी और अच्छे से कर पाओ। तो यार इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। Hindi Medium Academy आपके साथ है, मैं आपके साथ हूँ, हम मिलकर तैयारी काफ़ी अच्छी करेंगे। Thanks for watching.